हेलो थ्रियन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो, चैनल पे सब्सक्राइब का बटन है तो उसे प्रेस कर देना, वीडियो पे comment कर देना और हाँ वीडियो को लाइक भी कर देना। आई होप कि तुम लोग इतना काम तो मेरा कर ही दोगे। तो आ जाते हैं अब सीधा ही पिछले एपिसोड में। जो पिछला एपिसोड था वो काफ़ी शानदार था, जहां हम लोगों ने देखा हुआ होता है कि जियो यान बैठक के अंदर पहुंच गया होता है और बैठक में सभी लोगों ने अपनी अपनी बातचीत बताना शुरू कर दिया था। यहाँ ल्यू तक बात हो चुकी होती है, यानी नंबर सिक्स तक, जिसके बाद नंबर सेवन ने कहा था कि मैंने भी उस ब्लैक शैडो को अपने यहाँ पे देखा है। हालांकि मैं उसके बारे में अब डिटेल में तो नहीं जानता क्योंकि उस स्पिरिट को बात करते हुए मैंने नहीं देखा, बट हाँ ये बिल्कुल वैसी थी जैसी तुम लोगों ने मुझे बताई। देन हमने देखा हुआ होता है नंबर एट, यानी कि बा यहाँ पे वो ज्यादा बातचीत नहीं करता और बस यही कहता है कि मेरा जो वर्ल्ड है वो अभी भी काफी ज्यादा पीसफुल है। साथ ही जहाँ तक उसे शैडो की बात, उसे झांग मियाँ कहा जाता है, लेकिन मैं उसके बारे में ज़्यादा नहीं जानता, मैं केवल उसके बारे में इतना ही जानता हूँ। हालांकि यार तुरंत ही कहता है कुछ ना से ये नाम भी काफी अच्छा है, कम से कम स्टार्टिंग करने के लिए कोई जगह तो मिलेगी। देन हमने देखा हुआ होता है वहीं पे जो यान की बारी आती है और यान कहता है बिल्कुल ये लोग ताइक्सू से मिले हुए हैं, लेकिन क्योंकि मैं ताइक्सू का पास्ट एम्परर था तो अब मेरे पास सत्ता नहीं है और मुझे इसके बारे में ज्यादा डिटेल नहीं पता, बट ये लोग ताइक्सू की मदद कर रहे हैं। दूसरी तरफ जॉन की बात को सुनकर सभी को एक बात तो याद हो गई होती है कि जॉन भी काफी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस रखने वाला एक बंदा होना चाहिए। दूसरी तरफ ल्यू की जो आंखें होती हैं वो एकदम सिकुड़ चुकी होती हैं जो यान की बातों को सुनकर। जिसके बाद हम देखते हैं कि ई इस बैठक को खत्म करता है और जो यान और ल्यू को यहीं रोक लेता है, ये कहकर कि अभी मुझे तुम दोनों से बात करनी है। देन हमने देखा हुआ होता है कि ल्यू जो यान से सीधा ही कहता है कि मुझे पता है कि तुम सेनेक्सी वर्ल्ड से हो और तुम यो हाइनेस हो, इसीलिए आपको मेरे सामने दिखावा करने की कोई जरूरत नहीं। और वैसे भी आपको मैं बता दूं कि ताइक्सू बहुत पावरफुल है, इसीलिए ताइक्सू को हल्के में लेने की हिम्मत आपको नहीं करनी चाहिए। जो देखकर जॉन कहता हल्के में, अबे सेनेक्सी से हूं मैं, सेनेक्सी घोट के पी जाएगा ताइक्सू को, तुम जानते भी हो। हालांकि जॉन तुरंत ही कहता तुम मुझे ये बताओ तुम चाहते क्या हो। जो देखकर जूतिया जू क्या नाम था इसका, जूतियानबू, वो जॉन से कहता है कि मैं केवल वापस से थ्रोन पाना चाहता हूँ और उसमें आप मेरी मदद कर दो, इसके बाद आपका अपना फायदा मेरा अपना फायदा। जो देखकर जॉन कहता है देखो मैं ताइक्सू को ना पहले सीरियस लेता था ना अब, अगर तुम में दम है तो फाइट कर लो, हमारा सेनेक्सी वर्ल्ड उनसे डरता नहीं। जिसके बाद जॉन चला गया था क्योंकि वो इससे ज्यादा बातचीत करके खुद को रिबेल करना नहीं चाहता था। तो एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो आओ देखते हैं इस एपिसोड में क्या होगा। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग के अंदर जॉन उस जेड पेंडेंट को देख रहा होता है, जिसमें जो है स्पेस के अंदर सामान रख सकता था और कहीं पे भी निकाल सकता था। साथ ही जो ये रिंग था, मतलब जेड पेंडेंट था, ये जॉन के सोल से कनेक्टेड था, यानी कि अगर जॉन की बॉडी डिस्ट्रॉय भी हो जाती है तो अभी जॉन को अपने सामान के लिए चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। जो यान उसे वाइड से अपने सोल का यूज करके निकाल सकता है या जब चाहे तब एक्सेस कर सकता है। जिसके बाद जॉन अपने हाथ को उठाते हुए अपनी सभी स्टोरेज रिंग पर नजर डालता है। जॉन तुरंत ही कहता है अगर मैं वाइड से कांटेक्ट कर सकता हूँ तो ये तो सच में काफी ज्यादा आसान होगा। कोई कुछ हद तक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। हालांकि मैं गॉड डेमन बॉडी पिल रिफाइन कर सकता हूँ, लेकिन एंटी वेनम पिल और उसके स्क्रोल के कारण उसने मुझसे फर्स्ट बिजनेस एक्सचेंज किया था, जिसके बाद अभी उसने मुझे ये जेड पेंडेंट दिया। साथ ही और छिपाने वाले जेड पेंडेंट के अलावा ये वाइट केप तलिस्मान भी दिया है। लेकिन ऑब्वियसली मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं इसमें कैसे रिएक्ट करूं, क्योंकि इस दुनिया में कभी भी भोजन जैसी और फ्री जैसी कोई चीज नहीं होती। लेकिन कोई मुझे ये सभी चीजें अगर दे रहा है तो फिर उसका कोई ना कोई मोटिव तो होना ही चाहिए। हालांकि जॉन काफी देर तक ये सोच रहा होता है, लेकिन उसकी प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ चाहे दूसरे पक्ष में कोई भी थॉट या कोई भी बात हो, जॉन प्रेजेंट टाइम पे तो इसका अंदाजा नहीं लगा सकता था। जॉन के पास जब तक उसे पूरा करने की ताकत है, जॉन अपना पूरा प्रयास करेगा। जॉन तुरंत ही कहता है हालांकि जब ये चीजें बांट ही दी गई हैं तो पोलाइट होने की कोई जरूरत नहीं। जिसके बाद जॉन अपना ब्लड उस तैलिस्मान के ऊपर टपका देता है, जिससे व्हाइट तैलिस्मान अचानक ही जलने लगता है और जॉन को क्लियरली महसूस होता है कि जैसे वो स्पेस के साथ कांटेक्ट कर पा रहा हो और जुड़ता हुआ महसूस कर रहा हो। जिसके बाद जैसे ही जॉन अपने हाथ को उठाता है उसे एक खाली दरार दिखाई देती है और जॉन को उसमें खाली और एकदम साफ जगह महसूस हो रही थी। जिसके बाद जॉन काफी ज्यादा सावधानी पूर्वक उस जगह को चेक करता है और यह सुनिश्चित करने के बाद कि यहाँ पे सब कुछ काफी ज्यादा सेफ था, जॉन ने कुछ यूजलेस चीजों को वाइड में डाल दिया होता है। हालांकि जॉन अभी भी पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट नहीं था, इसीलिए उसने अपनी सभी की सभी स्टोरेज रिंग उसके अंदर नहीं फेंकी, क्योंकि ये बात तो क्लियर थी कि यहाँ पे मौजूद किसी का भी इन आठ लोगों में कोई भी फ्रेंड नहीं। यहाँ पे जो कोई भी लोग हैं वो केवल अपने अपने प्रॉफिट के साथ लोगों से जुड़े हुए हैं। इसीलिए जॉन इन सात लोगों पर भरोसा नहीं कर सकता था, क्योंकि नंबर सिक्स पर तो जॉन को पहले से ही भरोसा नहीं था। हालांकि जबकि अभी भी कुछ टाइम बाकी होता है तो जॉन अभी भी कैंगाई डिवाइन पिल को रिफाइन करने का ट्राई करना चाहता था, यानी कि गॉड ब्रेकिंग पिल। अगर इस पिल को स्वेलो किया जाए तो एम्परर इमॉर्टल लेवल का बंदा भी पावर ऑफ लॉ को समझ सकता था, जिससे गॉड इमॉर्टल लेवल को कंट्रोल करना आसान हो सकता था। और इस रिफाइनमेंट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो मेडिसिनल इंग्रेडिएंट था वो गॉड ब्लड एसेंस था। जॉन तुरंत ही कहता है अब जब मेरी बॉडी इमॉर्टल लेवल पर गॉड इमॉर्टल लेवल तक पहुंच चुकी है तो इस पिल की मदद से मैं कुछ टाइम के लिए गॉड इमॉर्टल लेवल की पावर को हासिल कर ही सकता हूं, जो कि थोड़ी टाइम के अंदर ही मेरी पावर को लगभग दोगुना कर सकती है। जॉन तुरंत कहता है लिंगपू गार्डन में उगाए गए सभी मेडिसिनल इंग्रेडिएंट पर्याप्त हैं, अब मुझे केवल एक इमॉर्टल ब्लड चाहिए। इमॉर्टल ब्लड एसेंस मिलने के बाद मैं इस पिल को रिफाइन कर पाऊंगा, लेकिन मैं हैरान हूँ कि क्या पपेट सेक्ट के अंदर कोई भी गॉड इमॉर्टल लेवल का बंदा होगा, और अगर नहीं तो रास्ते से कुछ ऐसा ब्लड प्राप्त करना सबसे अच्छा होगा। जॉन ने देखा होता है कि कंपास के पीछे काफी ज्यादा हाई क्वांटिटी में जो मच्छर थे वो अभी भी फॉलो कर रहे होते हैं। इसके अलावा कई स्ट्रॉन्ग लोग भी इससे अट्रैक्ट हुए होते हैं। हालांकि जब जॉन उस स्टार कंपास के बाहर से गुजरता है तो जो यान ने इस पर ध्यान नहीं दिया था, लेकिन अचानक ही एक ओल्ड एशियंट बीड़।
ब्रीथ महसूस होती है जो तारे से यानी कि स्टार से बाहर निकलती है और ये स्टार कांपता हुआ महसूस हो रहा था, जिसके बाद आवाज़ आती है, ये है ओरिजिन गॉड का स्वाद। जैसे ये धीमी और एशियंट आवाज़ आती है, दो पंख और एक जायंट ब्लैक शैडो दिखाई देती है जो रेनबो में बदलकर काफ़ी ज़्यादा तेज स्पीड से आगे की तरफ़ भाग रही थी। जो यान जो पिल रिफाइनिंग शुरू कर चुका होता है, उसकी भौहें भी यहाँ पे चढ़ चुकी होती हैं। उसने स्वाभाविक तौर पर महसूस किया था कि ये ऑरा उसका पीछे से पीछा कर रहा था और ये ऑरा जो जॉन को रुकने पर मजबूर कर सकती थी, किसी भी तरीके से नॉर्मल नहीं थी। जॉन तुरंत ही कहता है, क्या ये कोई क्रूअल बीस्ट है? ये ऑरा इतना स्ट्रॉन्ग कैसे है? जॉन तुरंत ही कहता है, इतना ही नहीं, उसकी स्पीड को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि वो मुझे कुछ ही टाइम के अंदर कैच कर लेगा। तभी जॉन कहता है, चलो तो इस टाइम पे जो ये हिडन जेड पेंडेंट है, इसका यूज़ करना सबसे सही है। मुझे इसे आजमा कर देखना चाहिए कि यह कैसे काम करता है। जैसे जॉन ने सोर्स एनर्जी उस जेड के अंदर डाली होती है, जॉन का सारा ऑरा गायब हो गया होता है, सिवाय इसके कि पिल की स्मेल अभी भी जो यान के कंपस से बाहर जा रही होती है। साथ ही यह भी सिर्फ़ इतना होता है कि जॉन की स्पीड काफ़ी तेज थी और जॉन और भी ज़्यादा तेज होता जा रहा होता है। हालाँकि जॉन ज़्यादा तेज भी नहीं हो सकता था क्योंकि डेमोनिक मच्छर उसका एरिया और लोकेशन खो सकते थे। दूसरी गॉड पपेट सेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए ज़्यादा लोगों और ज़्यादा ताकत की ज़रूरत थी, इसीलिए जो जो यान ऑब्वियसली उन्हें तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकता था। साथ ही उसके कंपस के ऊपर जो यान के फिगर के सेंटर में नाइन स्टार सील चमक रही होती है। आँखों में दो स्टार चमक रहे होते हैं और उसी मोमेंट पर उसकी कंपस के दूसरी तरफ़ से एक फिगर आती है। साथ ही यहाँ पे डेमन, मॉस्किटो जो यान का पीछा कर रहे होते और पावरफुल लोग भी जो यान को ही चाहते थे, लेकिन जॉन भी इस अननोन पर्सन को देखना चाहता था जो इतनी स्पीड से उसे कैप्चर करना चाहता था। तभी जॉन कहता है कोई बात नहीं, बस अलग हो जाएँ और ओरिजिन गॉड क्लोन को इस चीज़ को अट्रैक्ट करने दें। और एक को देखते हुए जॉन को यह काफ़ी बड़ा लगा था, लेकिन जो यान कंफर्म नहीं था कि यह इंसान है या जानवर या कुछ और। वो केवल इसे देखने के लिए अपने ओरिजिन गॉड क्लोन को ही भेज सकता था और क्योंकि origin god clone ancestor realm पर ब्रेक थ्रू कर चुका है, इसीलिए उसकी जो पावर थी वो शक करने के परे थी। जिसके बाद ओरिजिन गॉड क्लोन वाइड में अपेयर होता है और वाइड की तरफ़ देख रहा होता है। हालाँकि वो आवाज़ को नहीं सुन सकता था, लेकिन आसपास के वाइड में हो रहे अजीब से फ्लक्चुएशन को महसूस कर सकता था। साथ ही ये जो पीछे का बीस्ट होता है या जो कोई भी है, यह कंपस का पीछा नहीं करता बल्कि उस जगह की तरफ़ जाता है जहाँ ओरिजिन गॉड गया था और सीधे उसी की तरफ़ गोली चलाई होती है। जो देखकर जॉन कहता ओह मुझे नहीं पता था कि बीस्ट केवल इसलिए क्योंकि उसे ओरिजिन गॉड का ऑरा महसूस हुआ। क्या वो वास्तव में ओरिजिन गॉड क्लोन के लिए आ रहा था? जॉन ओरिजिन गॉड की एनर्जी और ब्लड को महसूस करने में कैपेबल महसूस कर रहा होता है, लेकिन जॉन महसूस कर सकता था कि यहाँ पे वाइड में जो फ्लक्चुएशन क्रिएट हो रहा है वो भी कोई नॉर्मल नहीं। जॉन ने जरा सा भी लापरवाह होने की हिम्मत नहीं की होती और उसकी आँखों में जो वाइल्ड फ्लक्चुएशन होता है वो एक डायरेक्शन की तरफ़ फोकस होता है, जैसे कि जॉन यहाँ पे तैयारी के लिए तैयार है। और थोड़ी देर के बाद ये जो फ्लक्चुएशन होता है और तेज हो गया होता है और जो यान की नज़र में एक रेड डॉट दिखाई देता है, जैसे जॉन थोड़ा थोड़ा देख सकता था।
जो फुल स्पीड के साथ जॉन की तरफ बढ़ रहा होता है, जो देखकर जो जॉन का ओरिजिन गॉड होता है उसके सेंटर आईब्रोज में नाइन स्टार चमकने लगते हैं और जॉन तुरंत ही कहता है शेर आ गया, लेकिन आज इसका शिकार होगा। जिसके बाद जॉन जैसे जैसे पैरों के तलवे के साथ आगे बढ़ रहा होता है, जॉन की बॉडी की साइज अचानक ही बढ़ते हुए हजार फीट तक फैल गई होती है और ये जायंट फिगर बिल्कुल भी ऐसी नहीं लग रही होती जिसे कि एक्सप्लेन किया जा सकता था। जिसके बाद यह रेड लाइट धीरे धीरे जॉन के क्लोज आने लगती है। जो यान मैजिकल विंग्स की एक जोड़ी देखता है और जैसे जैसे वो क्लोज आ रहा होता है वो अपने टारगेट का और अभी महसूस नहीं कर सका होता। जो देखकर जॉन कहता है ऐसा लगता है कि यह कोई क्रूअल बीस्ट नहीं, फिर आखिरकार ये क्या हो सकता है। हालांकि जैसे ये क्लोज आया था ऐसा नहीं था कि जोयान डर गया था, लेकिन जॉन को अपने ब्लड में काफी ज्यादा स्ट्रेस फील हो रहा होता है और इस फीलिंग ने जॉन को परेशान महसूस कराया था। जॉन तुरंत ही कहता है गोल्डन फैंटेसी गॉड, क्या आप इस चीज को पहचानते हैं? ऑब्वियसली ओरिजिन गॉड के पास गोल्डन फैंटेसी गॉड का इनहेरिटेंस है, इसीलिए उसकी सोल अभी भी इस बॉडी के अंदर थी। साथ ही जॉन काफी ज्यादा हैरान भी था कि जब वो एशियन प्लेस से बाहर आया तो गोल्डन फैंटेसी गॉड की जो बची हुई सोल थी वो वहां से गायब नहीं हुई, यानी कि जिन हुआसेन अभी भी जो यान के साथ था। साथ ही जॉन तुरंत ही कहता मैं अभी भी कंफर्म नहीं हूँ कि ये एल्यूजन है या रियलिटी। तभी अचानक आवाज आती है ये है डेमोनिक ब्लड लार्वा। जो देखकर जॉन कहता है डेमोनिक ब्लड लार्वा ये क्या है? जिन हुआसेन थोड़ा सा हैरान भी होता है। यहाँ जिन हुआसेन की जो आवाज होती है वो थोड़ा सा सरप्राइजिंग आवाज होती है, इसीलिए जॉन ने काफी ज्यादा जल्दी पूछा हुआ होता है। तभी जिन हुआसेन कहता है हाँ, एक पावरफुल ओरिजिन गॉड की डेथ के बाद अगर उसकी फिजिकल बॉडी को टाइम से डिस्ट्रॉय या सेव नहीं किया गया तो ये कीट पैदा होता है और ये मेनली ओरिजिन गॉड के ब्लड को ही अब्जॉर्ब करता है। साथ ही इस कीड़े की साइज को देखते हुए मुझे लगता है कि कम से कम ये एंसेस्टर रियलम के ओरिजिन गॉड की डेड बॉडी को अब्जॉर्ब करके बना होगा। जॉन ये सुनकर काफी कोल्ड तरीके से फुसफुसाता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि कोई ऐसी चीज है। आखिरकार इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियन वर्ल्ड में ओरिजिन गॉड्स का चिमी क्लेन द्वारा नरसंहार किया गया था, इसीलिए वहां पे काफी सारी डेड बॉडीज थी। लेकिन जो यान को उम्मीद नहीं थी कि ओरिजिन गॉड के डेथ के बाद कोई ऐसा मॉन्स्टर भी पैदा होगा। जॉन तुरंत ही कहता है क्या ये चीज उसके द्वारा यूज की जा सकती है? जॉन एकदम कंफ्यूज तरीके से पूछता है। वो तुरंत ही कहता है सैद्धांतिक तौर पर या नॉर्मली कहा जाए तो यह पॉसिबल है, लेकिन उसे ओरिजिन गॉड ब्लड की जरूरत है जिससे वो खुद को स्ट्रॉन्ग करता है। जिन हुआसीन ने जो कहा था उसके अकॉर्डिंग इसे काफी बुरा होना चाहिए। और जॉन की आंखें सोचती हुई दिखाई दे रही होती हैं। वो इसका परीक्षण करने और इससे लड़ने के बाद जॉन की आंखें यहाँ पे सोचती हुई दिखाई दे रही थी, लेकिन जॉन अगर टेस्ट करना चाहता था कि पावर कितनी है तो जॉन को अभी भी इससे लड़ने की जरूरत थी। जैसे जैसे यह कीड़ा सामने आता है इसके जो एल्यूजनरी विंग्स होते हैं वो भी दिखाई देने लगते हैं और जो यान को एक बड़े से कीड़े की तरह मसला हुआ एक लोगों का बड़ा सा ग्रुप दिखाई देता है, मतलब चीजों का एक बड़ा सा ग्रुप। साथ ही जॉन को इतनी घटिया और अजीब चीज देखकर काफी ज्यादा अजीब महसूस होता है। हालांकि जॉन ने इससे भी घटिया और अजीब चीजें देखी थी, लेकिन ये उन सभी लोगों उन सभी चीजों में टॉप पे था। तभी जिन हुआसेन कहता है नॉर्मल सिचुएशंस में हमेशा ही एक बॉडी से एक ही कीट पैदा होता है और हमेशा हमारे क्लेन में किसी भी पर्सन की डेथ के बाद उसका अंतिम संस्कार किया जाता है, लेकिन मुझे डर है कि ये ब्लड लार्वा अगर फूटेगा तो इसके पास वही पावर होगी जो कि उस टाइम पे उस एम्परर के पास थी जो कि मरा था। और अगर इन मॉन्स्टर्स को उस टाइम पर नहीं मारा गया तो ये अपने आप में एक स्ट्रॉन्ग मॉन्स्टर बनेंगे जो दुनिया के अंदर एक काफी खतरनाक डिजास्टर को अट्रैक्ट करेंगे। साथ ही ये कीट ओरिजिन गॉड फैमिली के लिए भी खतरा है। हालांकि जिनहुआ से ने कहा होता है, इसे सुनकर जोयान थोड़ा सा सिर हिलाता है और तुरंत ही कहता नहीं तुम्हें याद नहीं है, फिर भी तुम्हें ये चीजें इतनी ज्यादा क्लियरली कैसे पता? और अगर तुम्हें पता ही है तो मुझे ये बताओ कि कैसे पकड़ने का कोई फायदा हो सकता है? क्या मैं इसे पकड़कर इसकी बॉडी को रिफाइन कर सकता हूँ? और क्या मैं इसे अपने क्लोनों में से एक बना सकता हूँ? जोयान खुद से ही बड़बड़ा रहा होता क्योंकि उसने देखा था कि डेमन गॉड ने भी ऐसा किया था। साथ ही जॉन ने यह भी देखा था कि डेमन गॉड अकेले पूरे चिमी क्लेन के खिलाफ लड़ गए थे, जिनके पास सैकड़ों क्लोन थे, लेकिन उनमें से एक लड़की का क्लोन भी था और बीस्टों का क्लोन भी। और डेमन गॉड द्वारा बताए गए रूल्स के अकॉर्डिंग कोई भी रूल एग्जिस्ट नहीं करता। जिसके बाद ब्लड डेमन डेमोनिक लार्वा जोयान के सामने पलक झपकते ही पहुंच गया होता है। और भले ही वो सीधे ही जोयान की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि काफी लॉन्ग टाइम से इसने अपने आप को रोक रखा था और इस टाइम पे ये चाहता था कि सीधा ही आकर जोयान के ओरिजिन गॉड क्लोन का ब्लड चूस ले। जिसके बाद अचानक की आवाज आती है ओरिजिन गॉड, एक जिंदा ओरिजिन गॉड। उसकी जो बॉडी और आवाज होती है काफी तेज अट्रैक्शन से भरी हुई होती है। तभी इसे भागता हुआ देखकर जोयान तुरंत ही अपने फिंगर को उठाते हुए उसकी तरफ अटैक करता है और कहता है स्टार किलिंग फिंगर। साथ ही कई हजार फीट की जायंट बॉडी के साथ यह जो फिंगर अटैक होता है यह काफी खतरनाक होता है, जो सीधा ही ब्लड डेमोनिक लार्वा की तरफ बढ़ रहा होता है। और जैसे ही जॉन ने अपना अटैक शुरू किया होता है, डेमोनिक ब्लड लार्वा तुरंत ही हिलता है और उसकी जो बॉडी होती है फैलने लगती है और एक मोमेंट के बाद वो जायंट लार्वा में बदल गया होता है जिसने सूरज को ढक लिया होता है। हालांकि यह काफी ज्यादा बड़ा था, लेकिन दूर से देखने पर यह केवल एक सड़ी हुई लाश की तरह था। जिसके बाद एक हंसने की आवाज आती है और वो लार्वा तुरंत ही कहता है मुझे पता है यह टेक्निक कैसे वर्क करती है। ऐसा लग रहा होता है इसे सब कुछ पता हो, इसे टेक्निक्स भी इनहेरिटेंस में मिल चुकी हैं। जिसके बाद ये सड़ा हुआ अपना हाथ उठाकर जो यान की तरफ इशारा करता है और हमने देखा था दो स्टार किलिंग फिंगर एक दूसरे से हवा में टकराती हैं। जहाँ जो यान की जो स्टार किलिंग फिंगर होती है वो गोल्डन लाइट से ढकी हुई होती है, तो सामने वाले की ब्लड लाइट और इविल इंटेंट से, हालांकि दोनों अलग अलग दिख रहे थे लेकिन दोनों में जो पावर थी वो बेहद भयंकर होती है। और जिस टाइम पर ये दोनों अटैक एक दूसरे से टकराते हैं, एक स्ट्रॉन्ग फ्लक्चुएशन चारों तरफ फैल गया होता है, जिसके बाद आती है बूम की आवाज और हेवन और सन को ढकने वाली दो फिंगर अटैक आसपास के स्पेस को क्रैक करती हुई दिखाई दे रही होती है। ऐसा लग रहा होता है कि दोनों के जो अटैक थे इक्वली लेवल पर मैच खा रहे थे। दूसरी जो यान को भी उम्मीद नहीं थी कि उसके अपोनेंट की पावर वास्तव में सीधे तौर पर उससे कॉम्पिटिट कर सकती है। साथ ही सड़ी हुई लाश को देखकर जिसका सड़ा हुआ मांस और ब्लड एकदम ब्लैक पर्पल हो गया था, फिर भी यह देखा जा सकता था कि उसके आईब्रोज पर धुंधले नाइन स्टार थे जो अब उतने क्लियर नहीं थे, और इन नाइन स्टार्स को देखते हुए यह कंफर्म किया जा सकता था कि ये अपनी लाइफ के दौरान कम से कम नाइन स्टार ओरिजिन गॉड पर तो था ही, लेकिन अगर उसका फिंगर अटैक जॉन के अटैक को टक्कर दे सकता है तो ये बात भी कंफर्म थी कि एंसेस्टर रियलम का ओरिजिन गॉड है। यहाँ तक कि इस डेमोनिक ब्लड लार्वा ने ओरिजिन गॉड का बहुत सारा ब्लड निकल लिया था, जिससे वो काफी ज्यादा पावरफुल हो गया होता है। दहाड़ के बीच दोनों की टकराव के बीच गिरने और फटने की आवाजें आने लगती है। दूसरा ब्लड डेमोनिक लार्वा अब चीखते और चिल्लाते हुए कहता है, जल्दी जल्दी जल्दी, अब मैं और वेट नहीं कर सकता, मुझे बस तुम्हारा खून पीने दो, मुझे बस एक घूंट पीने दो। दूसरे उसकी ऐसी हरकतों को देखकर जॉन की आंखों के सामने तो अंधेरा छा गया होता है, क्योंकि ये demonic blood larva origin god की बॉडी से निकला था और उसे जॉन की पावर को देखने में कैपेबल होना चाहिए। लेकिन ऐसा लगता है कि उसे किसी चीज से मतलब नहीं, उसे केवल सामने वाले ओरिजिन गॉड का ब्लड चाहिए। सड़े हुए इस अजीब से चेहरे पर क्रूअल इंप्रेशन को देखते हुए जॉन की आंखें कोल्ड हो गई होती हैं। ऐसा लग रहा था कि प्रेजेंट टाइम पे इसमें कुछ खास नहीं था और ये जोयान की रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट नहीं कर सकता था। जिसके बाद जॉन तुरंत ही सामने की तरफ आ जाता है, क्योंकि उसकी रियल बॉडी के बिना उसका ओरिजिन गॉड क्लोन कोई भी बैटल स्किल परफॉर्म नहीं कर सकता था। हालांकि ओरिजिन गॉड की फिजिकल बॉडी को देखते हुए कभी-कभी ऐसा लगता है कि इन्हें कोई बैटल स्किल की जरूरत भी नहीं, लेकिन स्टार किलिंग फिंगर के डिस्ट्रॉय हो जाने के बाद गॉड ट्रांसफॉर्मेशन 82 फीट जॉन इसे बंदे की तरफ बढ़ाने लगता है और गोल्डन लाइट से लिपटे हुए जॉन के फिश अटैक इसे पीटने लगते हैं। हर एक पंच अटैक काफी ज्यादा सरप्राइजिंग था, जिससे वॉइड में लहरें पैदा हो रही होती हैं और गोल्डन लाइट चमकती हुई दिखाई दे रही होती है। जॉन के अटैक का सामना करते हुए ये जो जायंट ब्लड बॉम्ब होता है ये एकदम ईविल एनर्जी से भर चुका होता है और जॉन का सामना करते हुए इसने अपने अटैकों को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। ये भी अपनी फिस्ट अटैक को लहराते हुए जॉन के ऊपर अटैक करने लगता है और तुरंत ही कहता है मैं ये टेक्निक भी कर सकता हूँ। जैसे ही इसकी आवाजें आ रही होती है ऐसा लग रहा था इसे सब कुछ पता है, जो देखकर जॉन भौहें चढ़ा लेता है कि आखिरकार अगर ये हर एक टेक्निक को जानता और पावर इक्वली मैच हो रही है तो फिर जीतने का कोई भी रास्ता नहीं होगा। साथ ही जॉन ने यह भी देखा था ये 82 गॉड ट्रांसफॉर्मेशन फिस्ट का जो यूज कर रहा था वो जो यान के कंपैरिजन में और भी ज्यादा परफेक्ट थी, जो देखकर जो यान को तो चेहरा ही सिकुड़ गया होता। वो तुरंत ही कहता है क्या ओरिजिन गॉड की पावर को इनहेरिटेंस में पाने के अलावा ये उनकी मेमोरी को भी पा सकता है। उसके फिश टेक्निक को देखकर तो जान काफी सरप्राइज था और न केवल फिश टेक्निक बल्कि उसकी परफेक्ट टेक्निक को देखकर जितना परफेक्टली वो इसे यूज कर रहा था, जो देखकर जिनुआ सेन कहता है ऑब्वियस सी बात है, ब्लड बॉम्ब कोई चूतिया बंदा तो है नहीं, वो एकदम ईविल पर्सन है और उसका जो अपियरेंस है वो भी ओरिजिन गॉड के ईविल थॉट की तरह है, तो ये कहा जा सकता है कि उसके पास उसकी मेमोरी होनी ही चाहिए। जो देखकर जॉन कहता है तब तो इसे पकड़ना यूजफुल हो सकता है। और इतना सुनने के बाद जॉन अपनी बाहों को उठा देता है। जॉन को लग रहा था कि शायद ये ब्लड बॉम्ब इस आधे झक्की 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 यानी पागल, आधे पागल गोल्डन फैंटेसी गॉड से तो ज्यादा ही मेमोरी रखता होगा और इसके अलावा उसके पास ओरिजिन गॉड से रिलेटेड बैटल स्किल भी है और वो उसे कंट्रोल करने की टेक्निक भी जानता है और अगर ये चीजें जो यान को मिलती तो ये जॉन के लिए काफी यूजफुल होंगी। पता था जॉन को पता चल गया था कि इसके पास अगर ओरिजिन गॉड के बैटल स्किल्स हैं, फाइटिंग टेक्निक्स है और अगर वो इसे जानता है तो इसे पकड़ना कोई भी नुकसान वाला काम नहीं था, बल्कि ये जॉन के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकता था।
क्योंकि जो यान के पास ओरिजिन गॉड के जो बैटल स्किल है वो ज्यादा नहीं थे, साथ ही फाइटिंग टेक्निक और कंट्रोल एबिलिटी जोयान की परफेक्ट नहीं थी। साथ ही जोयान ने महसूस किया था कि यह बंदा जब उसकी फिस्ट अटैक जोयान की फिस्ट अटैक से टकराई थी तो जोयान को आधा भी फायदा नहीं मिला था, यहाँ तक कि जोयान कुछ हद तक नुकसान में भी पड़ गया था। बेशक जोयान के पास super giant origin god body है जिसका जोयान ने अभी तक यूज नहीं किया। अगर जोयान उसका यूज करता है तो उसे ठोक कर फेंकना एक तरफ की बात थी, लेकिन क्योंकि सामने वाली चीज अभी भी नाइन स्टार ओरिजिन गॉड की पावर का यूज कर रही है, जोयान भी अभी इसी पावर का यूज करना चाहता था, जिसके बाद फिस्ट के टकराने की आवाजें आने लगती हैं और फ्लक्चुएशन बढ़ने लगता है। टक्करों के दौरान ये सड़ा हुआ मॉन्स्टर अचानक ही क्लॉ अटैक के साथ बदल जाता है। साथ ही वास्तव में तेज नुकीले नाखून ने जोयान के मांस और खून को छेद दिया होता है, जिससे उसकी बांह पर पांच खून के निशान निकल आए थे, जिसे देखकर ये चिल्लाने लगता है, खून खून, ये तो खून है। ये एकदम एक्साइटेड हो गया होता और पागल। इसकी आवाज कांपती हुई लग रही होती, ऐसा लग रहा था कि रेगिस्तान में जैसे पानी बरस गया हो और सभी की लाइफ को बचाने के लिए ये पानी बेहद कीमती था। ये तुरंत ही अपने बड़े से मुंह को खोल देता है, जिसके बाद इसके मुंह के कोनों से इसका मुंह फटना शुरू हो जाता है और जॉन के हाथ में लगे हुए घावों की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। ऐसा लग रहा था कि ये अपने सड़े हुए मुंह से जॉन के पूरे खून को चूस जाएगा। और सीन को देखते हुए जॉन को काफी ज्यादा अफसोस हुआ था कि डेमन गॉड के एनसेक्स इंसेक्ट, गंदी बात, वो बर्ड गंदा था उसे याद मत रखना, इंसेक्ट क्लोन के कंपैरिजन में ये बदसूरत सड़ा हुआ कीड़ा काफी बदबूदार लगता है। लेकिन मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, ऐसा तो करना ही पड़ेगा क्योंकि दूसरा ऑप्शन था नहीं। लेकिन जोयान आखिरकार अपना मन बना ही लेता है कि भले ये बदबूदार है, लेकिन इसके दिमाग में ओरिजिन गॉड की खूबसूरत यादें होनी चाहिए। इसीलिए भले ही जॉन को कितना भी घटिया सड़ा हुआ और उल्टी करने जैसा एहसास हो रहा हो, जोयान बस इसे पाना चाहता था। जिसके बाद जॉन कहता है एक बार इसकी यादें मुझे मिल गईं तो मैं इसे अपने क्लेन और क्लोन दोनों एरिया से निकालकर बाहर फेंक दूंगा। दूसरे ये सड़ा हुआ मॉन्स्टर जिसने जॉन का खून पी लिया होता है, यह नंगी आंखों से दिखाई देने वाली स्पीड के साथ अपने कलर को प्राप्त करना शुरू कर देता है। अब इससे सड़ी हुई गंध नहीं आ रही थी, बल्कि ऐसा लग रहा था यह बहुत ज्यादा नॉर्मल हो चुका है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता वो क्या टेस्टी ब्लड है, मैंने काफी लॉन्ग टाइम से ओरिजिन गॉड का ब्लड नहीं पिया, मैं तुम्हारा पूरा खून चूसना चाहता हूँ, ये सारा ब्लड अब मेरा है, मुझे चूसने दो। माँ की आंख तेरी ऐसी की तैसी, अब गंदा लग रहा है बे, अब चेंज करो, लाइन चेंज करते हैं। ये सारा ब्लड मेरा है, मैं तुम्हारा पूरा खून पीना चाहता हूँ। हाँ ये जेन्युइन लग रहा है थोड़ा। जॉन तुरंत कहते हैं वास्तव में अनबिलीवेबल कि ओरिजिन गॉड जैसे पावरफुल बंदे को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है और क्लेन को भी, और पतन के बाद उनके डिस्ट्रक्शन के बाद इतनी घटिया चीज उनकी बॉडी से निकल सकती है। हालांकि जॉन मदद नहीं कर सका था, लेकिन काफी कंफ्यूज होता है। साथ ही इस बीस्ट को देखकर जिसने कुछ हद तक अपनी बॉडी को पा लिया था और पहले से अब कम घटिया दिख रहा होता है। साथ ही वो इतना घटिया शायद इसलिए दिख रहा था क्योंकि उसने लॉन्ग टाइम से ओरिजिन गॉड ब्लड को अब्सॉर्ब नहीं किया था। जो देखकर जॉन कहता है काफी अजीब बंदा है ये। तभी ये चूतिया काफी खतरनाक ऑरे को दिखाता है और जॉन का सामना करता है, लेकिन इसका जो ऑरा था बिल्कुल अलग था। तभी जॉन कहता है अगर तुम और खून पीना चाहते हो तो तुम्हें मुझे फॉलो करना होगा। इस टाइम पे जॉन ने पहले से इसके साथ कुछ दूरी क्रिएट कर ली होती है, लेकिन सेफ्टी की डायरेक्शन को देखते हुए इससे बहुत दूर ना जाना भी बेहतर ही था।
जिसके बाद जॉन अपने क्लोन के साथ वापस से कंपस में आता है, उसके पीछे एक दर्जन प्लस फिगर होती है, जहां डेमोनिक मॉस्किटोज का एक बड़ा सा ग्रुप भी उनका पीछा कर रहा था। और ओरिजिन गॉड क्लोन के बोलने के बाद ये जो ब्लड वॉर्म होता है वो भी उड़ते हुए ओरिजिन गॉड की तरफ जाने लगता है। जहां तक हाथ में लगे उस घाव की बात थी जो यान द्वारा जानबूझकर रिवील किया गया ये एक मिस्टेक था, क्योंकि जोयान इसे अपना थोड़ा सा ब्लड चखा कर अपने साथ ले जाना चाहता था। ऑब्वियसली इसके लिए जोयान का बाल भी बांका कर पाना इम्पॉसिबल था। जो यान का मोटिव केवल इसका यूज करना था ताकि ये इसकी, ताकि ये जो यान की हर बात को तो ना सही लेकिन उसे फॉलो तो करना शुरू कर दे। जिसके बाद ओरिजिन गॉड क्लोन बिना रुके पूरी स्पीड के साथ पपेट सेक्ट की डायरेक्शन की तरफ चला जाता है। जिसके बाद सीन पपेट सेक्ट पे दिखाई देता है, जहां पे हमें आवाज आती है एंसेस्टर, हमने हंड्रेड प्लस डिवाइन पपेट्स को सेक्रीफाइस किया है, लेकिन हम इसे सील क्यों नहीं कर देते। इस टाइम पे यान युआन पसीने से तरबतर हो गया होता है, चेहरे पे काफी ज्यादा कड़वे इंप्रेशन दिखाई दे रहे होते हैं। और एल्टर के चारों ओर का जो साइज होता है वो एट एंगल वाला होता है, जिसके बीच में एक ब्लड एल्टर था और लोग इसके चारों तरफ पपेट्स को रिफाइन कर रहे थे। आई मीन कॉफिन को। कॉफिन का जो कलर होता है धीरे धीरे चेंज हो रहा होता है और ये कॉफिन आधे हाथ से दूरी पर लटका हुआ होता है। साथ ही इस कॉफिन के चारों तरफ कई सारे ताले लटके हुए होते हैं, मानो उन्हें डर है कि जैसे ये पर्सन यहाँ से निकलकर भाग जाएगा। तभी यान युआन तुरंत ही कहता है, यान युआन की तरफ देखते हुए वो बंदा तुरंत ही कहता है ये पपेट काफी परफेक्ट है और जितना ज्यादा ये परफेक्ट होगी और एक बार अगर ये परफेक्ट डिवाइन पपेट में बन गई तो ये हर पपेट से काफी ज्यादा मस्त और शानदार होगी, इसलिए रुको मत तो इसे रिफाइन करते रहो जब तक कि आप सक्सेसफुल नहीं हो जाते। साथ ही चिंता मत करो मेरे ग्रेट ग्रैंडसन, हमारे सक्सेसफुल होने के बाद आपके एंसेस्टर और मैं ओरिजिन गॉड को खोजने के लिए आपके साथ जरूर जाएंगे और आपने जो कहा उसके अकॉर्डिंग अगर दो ओरिजिन गॉड हैं तो उनमें से एक आपको दे दिया जाए कैसा रहेगा। बेद एल्टर के ऊपर जो लीडर होता है यान युआन की तरफ देखता है और उससे वादा करता है। ये सुनकर तो यान युआन की चौड़ी हो चुकी होती है आंखें और एक चमकदार लाइट उससे फूट पड़ती है। वो तुरंत ही अपने हाथ को लहरा देता है और वो तुरंत ही चार या पांच डिवाइन पपेट सीधा ही सीधे ब्लड एल्टर के अंदर फेंक देता है। यान युआन तुरंत ही कहता है बहुत बहुत धन्यवाद एंसेस्टर। अब एल्टर ने जब ये कह ही दिया है तो मुझे ये गार्बेज रखने की कोई जरूरत नहीं, मैं ये सब एंसेस्टर की मदद के लिए सेक्रीफाइस कर दूंगा। यान युआन तो कुछ ज्यादा ही एक्साइटेड हो चुका था क्योंकि अगर उसका पपेट एक ओरिजिन गॉड पपेट है तो उसका फ्यूचर अनबिलीवेबल होगा और इससे भी ज्यादा डिवाइन पपेट सेक्ट के पास पहले से ही एक ओरिजिन गॉड डिवाइन पपेट है जिसकी पावर सभी को जेलिसी महसूस कराती है और उसके कंपैरिजन में बाकी सबका पेट गार्बेज की तरह ही है। साथ ही वो तुरंत ही कहता है चिंता मत करो सभी लोग, जब ये डिवाइन पपेट का काम कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आप लोगों के साथ कभी भी बुरा बिहेव नहीं करूंगा, इसीलिए पीछे हटने की कोई जरूरत नहीं। कम से कम हमें इसे एक डिवाइन पपेट के तौर पर तो लेकर ही जाना चाहिए ताकि इस कॉफिन को पूरी तरीके से सील किया जा सके। एल्टर पर किसी ने भी इग्नोर करने की हिम्मत नहीं की होती और हर कोई इसमें अपने अपने डिवाइन पपेट को डाल रहा होता है क्योंकि एंसेस्टर ने जो कहा चाहे वो सच हो या गलत, उन्हें हर कीमत पर अपनी पूरी पावर लगानी होगी। वो एल्डर और एंसेस्टर को नाराज नहीं कर सकते, इसीलिए वो लोग इस कॉफिन को सील करने के लिए अपनी हर एक पावर का यूज कर रहे थे। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और जॉन के कंपस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे ओरिजिन गॉड होता है। दूसरी तरफ जॉन अपने एल्टर अपने कंपस के अंदर बिल्कुल ड्रोन का पेयर करता है और पलक झपकते ही कई साल बीत गए होते हैं। हालांकि यहाँ पे पीछा करने वाले लोग अब जानबूझकर जाने वाले होते हैं, जाने वाले होते हैं, लेकिन जॉन ने जानबूझकर अपने जो कंपास होती है उसकी स्पीड स्लो कर दी थी और तुरंत ही रेड क्लाउड का एक बड़ा सा टुकड़ा दिखाई देता है, जिससे ये लोग जो हार मानना चाहते थे बे अब यहाँ से जाने के लिए तैयार नहीं होते और आगे आ जाते हैं। हालांकि इनमें से पहले ही काफी सारे लोग चले गए थे, तो काफी सारे लोगों ने नया ज्वाइन किया था, लेकिन इस भीड़ के पीछे जो ये डेमोनिक मच्छर थे उनमें से एक भी नहीं गया, बल्कि इनकी क्वांटिटी अभी भी बढ़ती ही जा रही थी। जहां तक ओरिजिन गॉड क्लोन की बात है, वो पूरी स्पीड के साथ आगे की तरफ बढ़ रहा था। दूसरी तरफ ये जो ब्लड वॉर्म होता वो कभी भी ओरिजिन गॉड क्लोन को नहीं जाने देगा, जो कि उसे जिंदा मिला, इसीलिए वो उसका पीछा कर रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है, मैं हजारों सालों से ओरिजिन गॉड ब्लड का वेट कर रहा हूँ, वो भाग नहीं सकता, तुम्हें नहीं भागना चाहिए, अगर तुम भागे तो मैं तुम्हें दोबारा मौका नहीं दूंगा। इस टाइम पे ब्लड वॉर्म इग्नोर करने की हिम्मत नहीं कर रहा होता और आगे की तरफ बढ़ रहा होता है। साथ ही ओरिजिन गॉड क्लोन आगे और ये पीछे दो दिग्गजों की तरह भाग रहे होते हैं। इनकी फिगर्स काफी चौंकाने वाली होती हैं। हालांकि ओरिजिन गॉड क्लोन को एक्सट्रीम थंडर की ब्लेसिंग नहीं मिली थी, लेकिन उसकी जो स्पीड थी वो धीमी नहीं थी। साथ ही जॉन ने पाया था कि ब्लड वॉर्म भी तेज है, लेकिन जब तक जॉन इस जगह से भागना चाहता है ब्लड वॉर्म की औकात नहीं कि वो रोक सके। ब्लड वॉर्म तुरंत ही कहता है, तुम कहाँ जा रहे हो, भागने की सोचना भी मत, मैं हजारों सालों से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, मैं मॉर्टल मॉन्स्टर एंशिएंट वर्ल्ड की पूरी दुनिया खोज चुका हूँ, जब कोई भी जीवित नहीं है तो अब तुम इकलौती मेरी उम्मीद हो, मत भागो और मुझे अपना खून चूसने दो। जैसे ही ऐसा लग रहा होता है यह बंदा खून का दीवाना हो चुका है। तभी जान कहता ठीक है, अगर तुम मुझे पकड़ सकते हो तो मैं तुम्हें अपना साला खून चूसने दूंगा। और इतना कहने के बाद जॉन एक ब्लड ड्रॉप खून की निकालकर उसकी तरफ फेंक देता है। देखो भाई, ब्लड ड्रॉप निकाली है, ब्लड एसेंस नहीं निकाला, ठीक है ना, तो ज्यादा मत सोच लेना। दूसरी तरफ ये ब्लड बॉम्ब जैसे इस ब्लड को देखता है इसे एक घूंट में निकल लेता है। ऑब्वियसली एक बूंद उसे सेटिस्फाइड करने के लिए पर्याप्त नहीं होती है, लेकिन अंदर आग जलाने के लिए काफी थी। और बेशक जॉन इसे सेटिस्फाइड नहीं करना चाहता था, बल्कि इसे पागल बनाना चाहता था, एकदम ब्लड के लिए, खून के लिए पागल। जिसके बाद जल्दी ये दोनों एक के बाद एक एक दूसरे का पीछा करने लगते हैं। दर्जनों फिगर एक दूसरे का पीछा करते हुए आगे की तरफ बढ़ने लगती हैं। साथ ही यहाँ पे इन दोनों की ही प्रेजेंस ने सभी लोगों को चौंका दिया होता है और वो तुरंत ही कहते हैं, आखिरकार ये किस टाइप के लोग हैं और ये इतने बड़े क्यों हैं? क्या ऐसा हो सकता है कि ये भी इस पिल की स्मेल से अट्रैक्ट हुए हों? अगर ऐसा ही लगता है तो क्या ऐसा हो सकता है कि सामने दिखाई देने वाली जो पिल है वो कोई डिवाइन एलिक्सर हो? कुछ लोग जो हार मानना चाहते होते हैं वो और भी ज्यादा अट्रैक्टिव हो चुके होते हैं और भीड़ के बढ़ने के कारण किसी ने भी जाने के बारे में नहीं सोचा होता, भले ही वो इसे पा सकते हैं या नहीं, वो कम से कम देखना चाहते थे कि ये पिल आखिरकार किस टाइप की मैजिकल पिल थी। दूसरा कंपास पे जॉन ने अपने हाथों को लहराना शुरू कर दिया होता है। उसकी पांच उंगलियों के बीच जो फ्लेम की कंट्रोल एबिलिटी होती है वो काफी ज्यादा परफेक्ट होती है और जॉन फ्लेम से पिल रिफाइनिंग को शुरू कर देता है। एक डिवाइन पिल रिफाइन करने के लिए ऑब्वियसली हर टाइप के इंग्रेडिएंट की जरूरत होती है और उन्हें सही रेशियो में रखने की भी। और अगर किसी के पास फ्लेम कंट्रोल एबिलिटी अच्छी नहीं है तो वो कभी भी एक अच्छी पिल रिफाइन नहीं कर सकता। दूसरा जोयान जिसने सारी लाइफ ही फ्लेम का यूज किया, इसीलिए जोयान का फ्लेम के साथ एक अनबीटेबल रिलेशन था और उसका यही तो पाथ है, पाथ ऑफ फ्लेम। और जोयान हार्ट ऑफ फ्लेम को अच्छे से समझता है, इसलिए ये फ्लेमें जोयान के थॉट के साथ ही वर्क करती हैं और जोयान के लिए एकदम यूजफुल है। साथ ही क्योंकि फ्लेम को कंट्रोल कर पाना सबसे मुश्किल चीज है, इसीलिए यही एक रीजन भी है कि एल्केमिस्ट बहुत कम है जो डिवाइन लेवल के पिल्स को रिफाइन कर सकते हैं। यहाँ तक कि इनमें से ज्यादातर ऐसे एल्केमिस्ट होते हैं जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ ही पिल रिफाइन करने के लिए लगा दी है। और जो यान जैसे लोग तो बहुत ही कम है जिनके पास स्काई फायर है, वो भी चार चार नहीं मतलब चार चार नहीं तीन तीन स्काई फायर। देखते ही देखते जॉन के कुलडोन के अंदर का जो पिल लिक्विड होता है धीरे धीरे एक साथ जुड़ने लगता है और एक एम्ब्रियोनिक पिल धीरे धीरे क्रिएट होते हुए कंडेंस होकर ठोस होने लगती है। यह फ्यूजन रिफाइनिंग कंटिन्यू चल रही होती है और ऐसा लग रहा था कि अब यह पिल सक्सेसफुली बनने वाली है। साथ ही इस पिल को जोयान और ज्यादा हाई लेवल पर ले जा रहा था। जॉन तुरंत कहता मैं हैरान हूँ कि इस पिल को कितनी बार रिफाइन किया जा सकता है। इस टाइम पे तो जॉन के माथे से भी पसीना गिर रहा होता क्योंकि जोयान के पास फेल होने की कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं थी, उसे हर कीमत पर पास ही होना है। हालांकि ऐसा नहीं था कि जॉन के पास इंग्रेडिएंट की कमी थी। स्पिरिचुअल गार्डन लिंगपो के अंदर जोयान इनफाइनाइट रिसोर्सेज गैदर कर सकता था। गॉड इमॉर्टल के ब्लड एसेंस को पाना आसान नहीं था। जॉन तुरंत कहते ये कोई नॉर्मल ब्लड नहीं है, इसे हासिल करना काफी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि इस ओरिजिन गॉड ब्लड के अंदर, I mean god immortal level के बंदे के ब्लड के अंदर पावर ऑफ लॉ भी है। यहाँ तक कि कंपास का पीछा करने वाले जो लोग होते हैं उनमें से सबसे पावरफुल लोग केवल एम्परर इमॉर्टल लेवल पर होता है, जिसकी पावर सबसे पहले केवल टू स्टेप और फर्स्ट स्टेप पर होती है। इनमें से कोई भी ओल्ड मॉन्स्टर नहीं होता। आखिरकार कोई भी ओल्ड मॉन्स्टर इन पिल्स के लिए अपनी जान को जोखिम में नहीं डालेगा। और एक स्ट्रॉन्ग पर्सन जो गॉड इमॉर्टल लेवल तक पहुंच चुका है उसके लिए पिल्स को खोजना मुश्किल नहीं है, इसलिए वो पिल को खोजने के बजाय एक ऐसे अल्केमिस्ट को पकड़ेगा जो डिवाइन पिल को रिफाइन कर सकता है। जोयान की स्पिरिचुअल पावर यहाँ पे चारों तरफ बिखरी हुई होती है और जोयान अपने आसपास की हर एक चीज को भी देख रहा होता है। हालांकि उसे ओरिजिन गॉड क्लोन के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी, उसे केवल पिल रिफाइनिंग पे ही फोकस करने की जरूरत थी। और जॉन के लहराते हुए हाथ और दहाड़ती हुई फ्लेमें पिल को ग्रिल करना शुरू कर देती हैं, जिससे पिल की एक सॉफ्ट और ताजा स्मेल चारों तरफ फैलने लगती है। जॉन इस पिल की स्मेल को एक बड़े एरिया में फैला दिया होता है और ये जो पिल स्मेल होती है एक बड़े से क्लाउड में बदल चुकी होती है। और ये पिल बिल्कुल गॉड इमॉर्टल ब्लड की तरह थी जो उस मॉन्स्टर को अट्रैक्ट कर रही थी। इस पिल की स्मेल काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लोगों को अट्रैक्ट कर सकती थी, यहाँ तक कि जो लोग यहाँ से छोड़ना चाहते थे, चाहे वो मच्छर हो या बंदे, उन्हें भी यहाँ पे अट्रैक्शन अपनी तरफ खींचना शुरू कर देता है। साथ ही अब जो यान आगे बढ़ते बढ़ते पपेट सेक्ट के काफी ज्यादा क्लोज आ गया था। तो चलो गाइस इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Bye bye three and family, good afternoon. अबे यार गुड नाइट।